आई दोस्तों मैं खिदय और आपको डिए टेकनोलजी नेटीन दोस्तों सावमी एक ऐसाम ब्रेंड है जो हमेशा हमारे लिए कुछ आश्रम लेके आता है दोस्तों अभी आप सभी को पता होगा कि सावमी MI5X जल्दी रिलीज होने वाला है जल्दी लॉंच होने वाला है दोस्तों चलिए आज बात करते हैं सावमी MI5X के बारे में तो चलिए दोस्तों सुर करते हैं सब्सक्राइब और स्टे कनेक्टेड दोस्तों अगर बात कर जाए सावमी MI5X की तो MI5 series का MI5C के बाद का ये फोन है ये करिबन जुलाई 26 को लॉंच होने वाला है चाइना पे और ऑफिशियरली रिलीज डे आया है सावमी की तरफ से के रिलीज के पहले जो अभी रेजिस्ट्रेशन चल रहा था तो उसी रिजिस्ट्रेशन में करीबन 2 million customers ने अब तक 2 million से जाड़ा customers ने इस फोन के लिए रिजिस्ट्र किया है क्योंकि दोस्तों ये ऐसा फोन है जो जितने भी leaks आया थे इससे पहले उसकी specifications को लेके उसके अलग बातों के लेके वहाँ पे सबसे बरी जो इसके attraction था वो था इसका dual camera setup और इसका MIUI 9 जो Xiaomi का latest custom android room है दोस्तों अगर बात किया जाए इस फोन की जो leaked specifications है तो यहाँ पे आप लोगो करीबन 5.5 inch का एक full HD display मिल जाएगा snapdragon 502 का processor मिलेगा 4GB का RAM होगा dual camera setup डिख रहा है जो leaked image है जो official image released है उसमें और वहाँ पे आपको एक fingerprint sensor भी back में leaked image जो official जो promotional जो pics है उसमें दिख रहा है दोस्तों यह phone करीबन अभी बोला जा रहा है कि जो यान है Chinese यान है तो 1,999 यान पर यह available हो जाना चाहिए जिसका अगर approximate Indian value निकाला जाए तो करीबन 19,000 के आसपास होना चाहिए तो अगर यह phone 19,000 के आसपास release हो जाता है तो यह बहुत अच्छा option है अगर आप लोगे अच्छा phone करीजना चाहोगे तो दोस्तों जैसे यह phone launch हो जाता है पूरी specification हम आप लोग को बताएंगे और पूरी बात यह देखेंगे कि कि क्या है phone कितना चीज इस 19,000 के अंदर सही ह या फिन नहीं दोस्तों आसा करता है यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा इस वीडियो को लाइक कर देजीगा सेर कर देजीगा हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर लिजीगा जब तक के लिए जैहिन भारत माता की जैए